हाँ जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मेरा नाम है अमृत और आज का हमारा टॉपिक रहने वाला है National Pharmaceutical Pricing Authority. तो नाम से पता चल रहा है कि ये फार्मास्यूटिकल के किसी प्राइस को रेगुलेट करने वाली कोई अथॉरिटी हो सकती है। तो आपने बिल्कुल सही गेस किया है, ये बिल्कुल एक प्राइसिंग अथॉरिटी है, यानी कि कोई किसी भी मेडिसिन का अगर रेट ज़्यादा हो जाता है किसी भी अनसर्टेन कंडीशन में तो ये इसको रेगुलेट करती है, उसको कम करती है, ताकि किसी भी गरीब या किसी भी पर्सन है अपने इंडिया का, पुअर कह सकते हैं, पुअर लोग होते हैं जो जो अफोर्ड नहीं कर सकते हैं मेडिसिन को, तो उनके लिए अफोर्ड करना और भी मुश्किल हो जाता है ऐसी कंडीशन में जब जिसके प्राइसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो इसको कम करने के लिए ये अथॉरिटी को बनाया गया है। तो चलिए पढ़ते हैं इस अथॉरिटी के बारे में। तो इसके फंक्शंस क्या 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 हैं? तो National Pharmaceutical Pricing Authority के अब हम फंक्शंस पढ़ेंगे। तो ये मॉनिटर करती है कि ड्रग्स की अवेलेबिलिटी कितनी है और कहीं ये शॉर्टेज तो नहीं है इसकी चल रही। तो ये प्राइसिंग के अलावा इसकी अफोर्डेबिलिटी भी देखती है, इसकी अवेलेबिलिटी भी देखती है और इसकी एक्सेसिबिलिटी भी देखती है। ये तीनों चीज़ों का ये ध्यान रखती है। तो उसके बाद हम बात करेंगे, ये एक डेटा को मेंटेन करके रखती है, जैसे कि प्रोडक्शन कितनी हो रही है, कितना एक्सपोर्ट हो रहा है, कितना इम्पोर्ट हो रहा है, ताकि आ, मतलब वो अपना पूरा जो आ, माल होता है, जो जो भी मेडिसिन होती है उसको, उसका जो स्टॉक होता है उसको उसको मेंटेन करके रखे। ऐसे नहीं होता भी ज़्यादा हम एक्सपोर्ट कर दे ज़्यादा माल और इंडिया के लिए वो मेडिसिन बची ना, तो इसमें दिक्कत आ जाती है। तो सारा का सारा जो डाटा ये मेंटेन करके रखती है वो National Pharmaceutical Pricing Authority ही रखती है। तो और इसके बारे में बता दें तो it mandate that no supplier can sell a drug more than its maximum retail price. तो यहाँ पे बताया गया है कि कोई भी जो जो ड्रग सप्लायर होता है तो वो एमआरपी से ज़्यादा इसको नहीं बेच सकता। ये तो बेसिक सी बात है, सबको पता होती है। हाँ जी, और जानने के लिए, इसके बारे में जानने के लिए एक और पॉइंट है। NPPA के द्वारा एक यूनिट जो सेटअप किया गया था उसका नाम है price monitoring and resources unit. तो ये हर स्टेट और हर यूटी में बनाया गया है। हर नहीं कह सकते, लेकिन फोर्टीन फिफ्टीन स्टेट पे जो बनाया गया है, इतना इम्पोर्टेंट नहीं है। तो ये जो पी एम आर यूज़ हैं, जो भी price monitoring and resources unit है, ये एक प्रोजेक्ट और एक स्कीम के अंडर सेटअप किए गए हैं जिसका नाम है consumer awareness publicity and pricing monitoring scheme. तो ये भी इतना इम्पोर्टेंट नहीं है। तो आज के लिए हमारा ये इतना ही था। NPPA की द्वारा और कुछ जानना इतना इम्पोर्टेंट नहीं है हमारे लिए, तो ठीक है, इतने फंक्शंस वगैरह कि वो क्या कंट्रोल करती है, तो इतना जानना हमारे लिए काफ़ी है। तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। आ, अपना ख्याल रखें और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। साथ में साथ हमारा चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें।